JTC Holidays प्रस्तुत करता है Shimla Virtual Tour. Shimla में सभी पर्यटन गतिविधियों का केंद्र, रिज शिमला के शीर्ष पर्यटन स्थलों में से एक है। हिल स्टेशनों में मॉल रोड आमतौर पर कई छोटे स्टॉलों, दुकानों और ब्रांडेड शोरूम के साथ लगी किसी भी सड़क का एक खंड है। शिमला का सबसे ऊंचा स्थान, जाखू हिल को शिमला के सबसे प्रसिद्ध पर्यटन स्थलों में से एक माना जाता है। ग्रीन वैली वास्तव में शिमला में घूमने और फोटोग्राफी करने के लिए सबसे प्रसिद्ध शिमला पर्यटन स्थलों में से एक है। क्राइस्ट चर्च पर्यटकों के बीच लोकप्रिय आकर्षणों में से एक है और इसे शिमला में घूमने के लिए टॉप टेन स्थानों की सूची में माना जाता है। कुफरी अपने शांत वातावरण, लुभावने दृश्यों के साथ साथ विशिष्ट आश्चर्यजनक स्थानों के लिए जाना जाता है। शिमला में आसानी से सबसे ऐतिहासिक रूप से महत्वपूर्ण संरचना, वाइसरेगल लॉज कभी भारतीय वायसराय का ग्रीष्मकालीन निवास था, जिन्होंने 1888 से 1946 तक भारत पर शासन किया था। शिमला की गोद में बसा एक no frills aviary, Himalayan bird park Shimla में आपकी छुट्टियों के दौरान घूमने के लिए एक शानदार जगह है। यह शिमला में घूमने के लिए प्रसिद्ध और धार्मिक स्थानों में से एक है। यह शिमला से कालका शिमला राजमार्ग पर लगभग 20 मिनट की ड्राइव पर स्थित है। काली बारी मंदिर एक बहुत ही लोकप्रिय पर्यटक आकर्षण है जो रणनीतिक रूप से नियोजित स्थान पर स्थित है। घूमने के लिए सबसे आकर्षक शिमला पर्यटन स्थलों में से एक, चाडविक जलप्रपात ग्लेन फॉरेस्ट के एक अबाधित कोने में स्थित है। स्कैंडल पॉइंट से 2.5 किलोमीटर की दूरी पर स्थित शिमला राज्य संग्रहालय शिमला के पर्यटन स्थलों में से एक है। चीड़ से ढकी पहाड़ियों के भव्य दृश्यों के साथ यह पाँच घंटे की ट्रेन की सवारी शिमला सूची में आपकी चीज़ों पर होनी चाहिए। अन्नाडेल शिमला में एक समतल भूभाग है जिसे शहर के खेल के मैदान के रूप में विकसित किया गया है। क्रिकेट खेलने के लिए मैदान का उपयोग किया जाता है। प्रकृति प्रेमियों, वन्यजीव उत्साही और साहसिक खेल प्रेमियों के लिए आदर्श स्थान, कियाला वन आपको घने वनस्पति और विविध वन्य जीवन प्रदान करता है। खोज रहे हैं शिमला में क्या करें? तो कुथा किले की सैर शिमला में सबसे अच्छी चीज़ों में से एक है। यह शिमला के सबसे पश्चिमी सिरे पर एक प्रमुख आकर्षण है जो शिमला में मॉल रोड और रिज के बीच पड़ता है। शहर की सात पहाड़ियों में से एक, समर हिल को शिमला के सबसे मनोरम पर्यटन स्थलों में से एक माना जाता है।
जादुई मौसम और हरे भरे वातावरण से भरपूर शैली पीक उन यात्रियों के बीच अत्यधिक लोकप्रिय है जो शांति और शांति के लिए जाने जाने वाले शिमला में घूमने के लिए स्थानों की तलाश में हैं। शहर का एकमात्र आरक्षित अभयारण्य, शिमला वाटर कैचमेंट वन्यजीव अभयारण्य, विशेष रूप से प्रकृति प्रेमियों के साथ साथ फोटोग्राफरों के लिए शिमला के सबसे आनंदमय पर्यटन स्थलों में से एक है। यह एक बहुत प्रसिद्ध नाम और एक पुराना पिस्सू बाजार है जो शिमला में रिज के पास स्थित है। यह गुरुद्वारा वर्ष 1907 का है और पधावा पहाड़ियों पर स्थित है। यह विशाल परिसर एक लोकप्रिय स्मारक है जो माल रोड की व्यस्त गलियों के बीच में स्थित है। यह विरासत स्थल बैंठनी पहाड़ी पर स्थित है और पर्यटकों के लिए शिमला हेरिटेज वॉक के हिस्से के रूप में शामिल है। अधिकांश हिमालयी पाक खंड अभयारण्यों, राष्ट्रीय उद्यानों और समृद्ध वनस्पतियों और जीवों के लिए आरक्षित घोषित किए गए हैं जो यहाँ रहते हैं। यह चर्च 1886 के आसपास विक्टोरियन युग का है। अंदरूनी भाग में फ्रेंच गॉथिक शैली का बेहतरीन स्पर्श प्रदर्शित होता है और मुख्य हॉल में लगभग 400 उपासक बैठ सकते हैं। यह विरासत संग्रहालय अन्नाडेल का एक हिस्सा है और रिज के पास स्थित है। आपकी शिमला यात्रा इस स्थान के आसपास पिकनिक बिताने के बिना अधूरी है। कमान देवी मंदिर एक बहुत ही प्रतिष्ठित मंदिर है जो प्रॉस्पेक्ट पहाड़ी पर स्थित है और शिमला बिलासपुर रोड पर बोइल्यूगंज से पहुंचा जा सकता है। Rani Jhansi park ladies park के रूप में प्रसिद्ध है और मॉल रोड से आसानी से पहुंचा जा सकता है। शिमला में रेल लाइन के निर्माण के कारणों के बारे में ज्ञान प्राप्त करने के लिए यह संग्रहालय आपके लिए सबसे अच्छा सौदा है। मशीनों और इंजनों के कई डिस्प्ले हैं। यह अभयारण्य शिमला से लगभग 11 km दूर है और प्रकृति प्रेमी के लिए आकर्षण का केंद्र है। पर्यटक आमतौर पर भौंकने वाले हिरण, सियार, बंदर, भालू और तेंदुए आदि को देखते हैं। शिमला में घुड़सवारी रिज पर या कुफरी में उपलब्ध है जहां आपको सेब के बगीचे, हसन घाटी के घने जंगल, महासू पीक आदि के माध्यम से कुफरी चिड़ियाघर में ले जाया जाता है। रोपवे रिज से 8 किलोमीटर की दूरी तय करता है जो जाखू मंदिर के रास्ते में आता है और लगभग पाँच मिनट में मंदिर तक पहुंचाता है।
रोथनी कैसल एओ का घर था। ह्यूम, जो एक राजनीतिक सुधारक और एक बहुत ही जानकार पक्षी विज्ञानी थे। प्रॉस्पेक्ट हिल हरी घास के मैदानों, कई जल निकायों और हरे भरे मनोरम घाटी के हिस्सों से युक्त है। हवा घर शिमला में घूमने के लिए बहुत ही दिलचस्प जगहों में से एक है क्योंकि यह शिमला के आकर्षक दृश्यों के लिए एक खुली बालकनी के रूप में कार्य करता है। यह अनोखा मनोरंजन पार्क कुफरी में समुद्र तल से 8,500 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। यह Burma bridge, flying fox, rock climbing जैसी कई गतिविधियों की पेशकश करता है। शिमला में घूमने के लिए कसौली उन सुरम्य स्थानों में से एक है जो अपने आप में एक विशेष अनुभव प्रदान करता है। सोलन हिमालय के निचले हिस्सों में स्थित है और यह एक कम महत्वपूर्ण गंतव्य है, जो ज़्यादातर उन यात्रियों के लिए उपयुक्त है जो शहर के जीवन की हलचल से दूर रहना चाहते हैं। शिमला के भीतर स्थित छोटे शहरों में से एक, मशोबरा शिमला के कई पर्यटन स्थलों में से एक है। समुद्र तल से 2500 मीटर ऊपर स्थित, फागू बर्फ से ढकी चोटियों, हवादार वातावरण और राजसी हिमालय पर्वतमाला से समृद्ध है। शिमला, हिमाचल प्रदेश के उपनगरीय इलाके में एक छोटा सा शहर, शोगी रात भर कैंपिंग के लिए एक आदर्श स्थान है। बर्फ से ढके शहर में समर कैंप लगाने के लिए चैल सबसे अच्छी जगह है। यह शिमला में एक छोटा पहाड़ी ढलान है जिसे पूरी तरह से लोगों को गर्मी से बचने में मदद करने के उद्देश्य से बनाया गया था। शिमला भारत की शीतकालीन खेलों की राजधानी और स्कीयर का स्वर्ग है। शिमला में बर्फ से लदी पहाड़ी ढलान स्कीइंग पसंद करने वालों के लिए एक आदर्श स्थान है। पब्बर घाटी शिमला से थोड़ा आगे है और ठियोग से पहुंचा जा सकता है। घाटी की सुंदरता इसकी बहती धाराओं, हरी भरी पहाड़ियों और सुंदर सेब के बागों में निहित है। नारकंडा एक पहाड़ी शहर है जो शिमला से किन्नौर तक चलने वाले राजमार्ग के साथ 60 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यह 8100 फीट की ऊंचाई पर स्थित है। तत्तापानी शिमला से लगभग 60 km दूर स्थित है और शिमला के प्रसिद्ध पर्यटन स्थलों में से एक है। हिमाचल प्रदेश का यह छोटा सा दर्शनीय शहर अपने नौ होल गोल्फ कोर्स के लिए जाना जाता है।
यदि आप इस तरह के कुशल खेल पर छींटाकशी करना चाहते हैं तो नालदेहरा आपके लिए जगह है। JTC Holidays Private Limited, Rajkot. Contact nine six eight seven eight nine five thousand या नौ दो दो सात छः शून्य शून्य आठ नौ शून्य।